स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे रिसोर्सेज के बारे में, types of resources and other classified resources जो होते हैं उनके बारे में। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए जो आपका ये चैप्टर है इसका नाम भी है Resources of India. तो रिसोर्सेज क्या होते हैं, तो रिसोर्सेज की देखिए डेफिनेशन आप देख सकते हैं। अब इसको मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ, बिल्कुल अच्छे मीन में। तो देखिए, anything which fulfils human wants, मतलब एनीथिंग मतलब कुछ भी हो सकता है, विच फुलफिल्स जो फुलफिल करे यानी कि पूरा करे, ह्यूमन वांट्स मतलब मनुष्य की चाहतों को, है ना, and help in solving problems और मदद करे प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, उसे ही हम कहते हैं रिसोर्सेज, ठीक है। देखो मैं वापस आपको एक बार हिंदी में वापस आपको रिपीट कर देता हूँ कि एनीथिंग कुछ भी हो सकता है जो कि क्या करे, पूरा करे, है ना, ह्यूमन वांट्स को, ठीक है, और मदद करे प्रॉब्लम्स सॉल्व करने में, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं रिसोर्सेज, ठीक है। इसके देखिए एग्जांपल्स बता देता हूँ, एग्जांपल्स आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। इसके एग्जांपल होते हैं एयर, लैंड, सॉइल, वाटर और बिल्डिंग, ठीक है। ये सब क्या है होते हैं, रिसोर्सेज होते हैं, ओके। अब देखिए, अब देखो मैं एक दो और आपसे सवाल पूछ लेता हूँ, एक क्वेश्चन की तरह है ना, आप कमेंट करिएगा मुझे कि your home is a resource और नॉट, आपका घर रिसोर्स है या नहीं, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से जवाब देना है इसका, आपका घर रिसोर्स है कि नहीं, ठीक है। इसका आंसर मैं बता दूं कि जो डेफिनेशन है उसमें ही छुपा है, तो इसका आंसर अच्छे से देना। और देखो एक और क्वेश्चन भी है आपके पास, man himself as a resource, मतलब जो मनुष्य है वो खुद में भी एक रिसोर्स है, तो इसका भी आपको आंसर कमेंट करना है, ठीक है। और एक बात और बता दूं कि कमेंट में ही इनको इनके आंसर्स भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले तो आप आपके आंसर्स लिखिएगा, फिर आंसर्स देखिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब जो अगला टॉपिक है वो है टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज, ठीक है, कि रिसोर्सेज के क्या-क्या टाइप्स होते हैं। तो देखिए ऐसे टाइप्स तो बहुत सारे होते हैं रिसोर्सेज के, कई सारे, लेकिन मेनली टू टाइप्स होते हैं, ठीक है। इन टाइप्स में फिर और बहुत सारे टाइप्स आते जाते हैं, तो आप तो अभी टू टाइप्स बता देता हूँ जो आपको गिवन है। एक होता है नेचुरल रिसोर्सेज और एक होते हैं मैन मेड रिसोर्सेज, ठीक है, नेचुरल रिसोर्सेज और मैन मेड रिसोर्सेज। अब देखिए नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं, तो इसकी डेफिनेशन भी देख लीजिए। अब देखिए इसका हिंदी मीनिंग मैं आपको बता देता हूँ। इसकी डेफिनेशन है एनीथिंग, मतलब कुछ भी हो सकता है, which is जो कि गिवन बाय नेचर, मतलब नेचर के द्वारा दिया जाता है, is called natural resources, उसे ही हम नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं, ठीक है। Anything which is given by nature is called natural resources, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। एक बात और याद रखो, every element of nature is a resource, मतलब हर जो एलिमेंट है नेचर का, प्रकृति का, वो एक रिसोर्स है, ठीक है। बहुत गहरी बात है। और इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो नेचर है वो रिसोर्सेज का खजाना है, ठीक है, ऐसे भी आप इसे कह सकते हैं। तो चलो अब नेक्स्ट जो है वो है मैन मेड रिसोर्सेज, ठीक है। तो इसका भी देखो बहुत ईजी सा ही डेफिनेशन है, आप देख सकते हैं। ये है एनी रिसोर्स, मतलब कोई सा भी रिसोर्स होता है, इज मेड बाय मैन, जो मनुष्य के द्वारा बनाया गया हो, उसे हम कहते हैं क्या, मैन मेड रिसोर्सेज, ठीक है। तो ये हो गया आपकी मैन मेड रिसोर्सेज की डेफिनेशन। अब इसके एग्जांपल देख लेते हैं कुछ। तो देखो मैन मेड रिसोर्सेज के एग्जांपल अगर आप देखना चाहते हैं तो इसमें तो आप देखिए बहुत सारे एग्जांपल्स लिख सकते हैं, अब आपके मन से भी लिख सकते हैं एग्जांपल्स, ठीक है। तो देखो इसमें आपको फिर भी कुछ एग्जांपल्स बता देता हूँ।
बिल्डिंग लिख सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को लिख सकते हैं, ओके। और जो पावर रिसोर्सेज होते हैं, है ना, थर्मल प्लांट्स जो होते हैं, उन्हें भी हम लिख सकते हैं। और बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, आप जितने भी लिखना चाहें सब आप लिख सकते हैं। अब देखो ये हो गया। अब हम पढ़ते हैं अदर रिसोर्सेज, ठीक है, जो दूसरे और रिसोर्सेज होते हैं उनको हम पढ़ लेते हैं एक बार। तो चलो देखते हैं। देखिए फर्स्ट है property, health are personal resources, ठीक है, मतलब जो प्रॉपर्टी है, हेल्थ है, वो क्या है, पर्सनल रिसोर्सेज हैं, ठीक है। बात आपको याद रखना है, आपको कभी ऑब्जेक्टिव्स में भी ऐसा आ सकता है, है ना। आपकी जो प्रॉपर्टी जो होती है, आपकी मतलब जो ज़मीन होती है वो, और जो हेल्थ होती है, ठीक है, वो आपकी खुद की रिसोर्सेज होती है ना। आपकी जो हेल्थ है वो आपकी खुद की रिसोर्सेज, उसको आपको खुद को देखना पड़ेगा, ओके। इसके बाद देखो सेकंड है इकोनॉमी ऑफ कंट्री और मिलिट्री पावर आर नेचुरल ने सॉरी नेशनल रिसोर्सेज, ठीक है। यानी कि जो मिलिट्री पावर है और जो आपके इकोनॉमी है कंट्री की, वो क्या है, एक नेशनल रिसोर्सेज है, ठीक है, वो राष्ट्र के रिसोर्सेज हैं, ओके। इसके बाद चलो नेक्स्ट देखते हैं, जो कि है वर्ल्ड बैंक और W H O are world resources, ठीक है। यानी कि जो वर्ल्ड बैंक है, आपको आगे पढ़ना भी है, है ना, और उसके बाद तो डब्ल्यू एच ओ है, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, वो क्या है, वो वर्ल्ड के रिसोर्सेज हैं, है ना, है ना। ये क्या है, वर्ल्ड रिसोर्सेज इसलिए है क्योंकि पूरी दुनिया में मदद फैलाती है ना, प्रॉब्लम है ना, पूरी दुनिया में, है ना, पूरी दुनिया में मदद फैलाती है, इसीलिए ये क्या है, वर्ल्ड रिसोर्सेज हैं। और जो मिलिट्री पावर होती है वो क्या होती है, किसी एक कंट्री की सीमित होती है, इसलिए वो क्या है, एक नेशनल रिसोर्सेज है, ओके। अब देखो इसके बाद नेक्स्ट है इजीली अवेलेबल रिसोर्सेज, ठीक है, यानी कि क्या हो, जो इजीली अवेलेबल हो, इसकी डेफिनेशन भी देख लो, resources which are available everywhere, जो क्या हो हर जगह अवेलेबल हो, ठीक है, ऐसे रिसोर्सेज जो क्या हो हर जगह अवेलेबल हो, ठीक है। तो इसमें हम क्या एग्जाम्पल दे सकते हैं, आप खुद भी सोचिए इसमें हम क्या एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो देखिए इसका बिल्कुल ईजी सा एग्जाम्पल, बिल्कुल सीधा सा एग्जाम्पल है, जो होता है ऑक्सीजन या फिर carbon di oxygen, carbon dioxide, ठीक है। इनका आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं क्योंकि ये हर जगह अवेलेबल है, ओके। ये क्या होती है, ईजिली अवेलेबल रिसोर्सेज। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखो नेक्स्ट है वो है इनएग्जॉस्टिबल रिसोर्सेज, ठीक है। तो देखो इसकी डेफिनेशन देखते हैं, those resources which are not exhausted, है ना, ऐसे रिसोर्सेज जो एग्जॉस्टेड नहीं होते हैं, even if they are use, अगर हम उनको यूज़ भी कर लेते हैं तो फिर भी वो ख़त्म नहीं होते हैं, ठीक है। तो देखो इसके एग्जांपल है सोलर एनर्जी, ठीक है, और जो वाटर है वो भी इसके एग्जांपल्स हैं, ठीक है। ऐसे रिसोर्सेज जो कि ख़त्म नहीं होते हैं, जब उनको एक बार यूज़ कर भी लेते हैं उसके बाद भी वो ख़त्म नहीं होते हैं, ठीक है। इसके बाद देखो, देखो नेक्स्ट है रेयरली अवेलेबल रिसोर्सेज, ठीक है, मतलब ऐसे रिसोर्सेज जो मतलब बहुत कम पाए जाते हैं, ठीक है, उन्हें हम कहते हैं रेयरली रिसोर्सेज। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। देखिए डेफिनेशन भी यही है, resources which are available in few places, ठीक है, जो बहुत कम जगहों पर पाए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं रेयरली अवेलेबल रिसोर्सेज, ठीक है। तो ऐसे रिसोर्सेज हैं का नाम से पता चल रहा है। अब इसके एग्जाम्पल हम क्या लिख सकते हैं, है ना, इसके एग्जाम्पल हम लिख सकते हैं गोल्ड, यूरेनियम, ईटीसी, है ना, बहुत सारे और भी हैं। तो इसके देखिए एग्जाम्पल हो गए। इसके बाद देखिए नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, जो कि है सिंगल रिसोर्सेज। ठीक है, देखो सिंगल रिसोर्सेज होते हैं, मैंने इंपॉर्टेंट भी बोला है। देखिए क्यों होते हैं, इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं पहले। Resources which are available at one और two places in the world. ठीक है, आपको कुछ समझ में आया? मतलब ऐसे रिसोर्सेज जो क्या अवेलेबल हो एक या फिर दो जगह पे पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में। ठीक है, ऐसे रिसोर्सेज जो कहाँ कहाँ पे अवेलेबल हो, एक या फिर दो जगह पे अवेलेबल हो पूरी दुनिया में, उन्हें हम कहते हैं सिंगल रिसोर्सेज। ठीक है, इसका एग्जांपल दे देता हूँ मैं आपको, ऑब्जेक्टिव्स में आ सकता है ये कि जो कमर्शियल क्रोलाइट मेटल होता है वो है इसका एग्जांपल। और ये कहाँ जाता है, कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है ग्रीनलैंड में। ठीक है, ये कहाँ पाया जाता है? ग्रीनलैंड में। और इसका ये क्या है? कॉमर्शियल क्रोलाइट मेटल, ये ग्रीनलैंड में पाया जाता है। ओके, तो देखिए आज इतना ही पढ़ेंगे हम। ओके, और जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम पढ़ेंगे सोइल के बारे में, ठीक है, और सोइल प्रोफाइल के बारे में। ओके, तो यार वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ठीक है, और कुछ भी कमेंट हो तो ज़रूर कमेंट करें और डाउट पूछें मुझसे। ओके, तो पढ़ाई करते रहो, इसे अच्छे से पढ़ लेना।